नीतीश कुमार में ऐसा कौन सा जादू है कि भाजपा बार बार उनके सामने बिछ जा रही है? और कल की घटना के बाद जब धर्मेंद्र प्रधान नीतीश कुमार के आवास पर पहुंचते हैं और उसके बाद मीडिया को संबोधित करते हुए धर्मेंद्र प्रधान कहते हैं कि बीजेपी के नेता बिहार में नीतीश कुमार हैं और नीतीश कुमार के नेतृत्व में हम लोग सरकार चला रहे हैं। पीछे से एक पत्रकार ने कहा कि भाई साहब ये बताइए कि 25 तक मुख्यमंत्री सेम रहेंगे और सरकार चल जाएगी, तो धर्मेंद्र प्रधान तपाक से कहते हैं कि इसमें कोई शक नहीं है, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री रहेंगे और एनडीए 2025 तक सरकार चलाएगी। लेकिन इन सब बातों के बावजूद एक सवाल उठता है। सवाल ये कि जो भाजपा थोड़ा सा भी बात बर्दाश्त नहीं करती है, वही भाजपा नीतीश कुमार को इतना झेल क्यों रही है? जो भाजपा किसी भी नेता के साथ ऐसा हश्र कर देती है कि वो ना आगे जाता है ना पीछे जाता है, वहीं खड़ा रहता है, लेकिन नीतीश कुमार में ऐसा क्या है कि भाजपा मजबूर है, जो नीतीश कुमार कहते हैं वही होता है। और कल जब सदन में आरजेडी ने मानसून सत्र को बायकॉट कर दिया तो हैरानी की बात यह थी कि जदयू ने भी अनकहे तरीके से सदन को बायकॉट किया और भोजन के अवकाश के बाद जदयू का कोई भी विधायक सदन में नहीं पहुंचा। ये जैसी ये घटना जैसी हुई उसके बाद पटना पहुंचते हैं केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान। उनका पटना आना पहले से तय था, लेकिन धर्मेंद्र प्रधान सीधा जाते हैं नीतीश कुमार के आवास पर और उसके बाद चर्चा होती है। चर्चा राष्ट्रपति चुनाव को लेकर होने वाली थी, लेकिन जो दो घंटे पहले सदन में हुआ उसको लेकर चर्चा हुई थी। लेकिन ताजुब उस वक्त होता है जब धर्मेंद्र प्रधान मीडिया को संबोधित करते हुए ये कहते हैं कि भाई साहब, एनडीए के नेता बिहार में नीतीश कुमार हैं, उनके नेतृत्व में हम लोग सरकार चला रहे हैं, अलग-अलग पार्टी है, इसीलिए कभी-कभी जो मतभेद है वो हो जाता है, लेकिन मनभेद जैसी कोई स्थिति नहीं है। और इसके बाद एक सवाल उफान मारने लगा कि जो भाजपा कभी भी किसी नेता को या किसी पार्टी के नेता को या किसी क्षेत्रीय दल के मुखिया को भाव नहीं देती है, वो भाजपा आज नीतीश कुमार को इतना भाव क्यों दे रही है? और इसका सीधा सा जवाब यह है कि भाजपा ये जानती है कि अगर नीतीश कुमार को वो लोग परेशान करेंगे तो नीतीश कभी भी अपना पलड़ा बदल सकते हैं और वो जा सकते हैं तेजस्वी यादव के साथ। एक बात और पे गौर करिएगा, पिछले सत्र में नीतीश कुमार ने कैसे विधानसभा के स्पीकर विजय सिन्हा को रगड़ दिया था। विधानसभा के स्पीकर बार-बार एक दरोगा साहब को सस्पेंड करने के लिए बोल रहे थे और उसके बाद नीतीश कुमार स्वयं सदन में आते हैं और उसके बाद कहते हैं कि आप जैसे बोलेंगे वैसे ये सदन नहीं चलेगा। और आपको ये बात हम याद दिलाना चाहते हैं कि बिहार विधानसभा के जो स्पीकर हैं वो भाजपा के हैं। 2015 से लेकर 2020 तक विधानसभा में वही चीजें हो रही थी जो नीतीश कुमार चाहते थे, लेकिन 2020 के बाद जब से भाजपा ने अपना स्पीकर बनवाया है, स्पीकर साहब अपने मन से कुछ भी आदेश देते हैं और राजनीतिक गलियारों से ये खबरें आ रही हैं कि नीतीश कुमार को ये ठीक नहीं लगता है। नीतीश कुमार के अनुसार बिहार में वही होना चाहिए जो नीतीश कुमार चाहते हैं और बिना नीतीश कुमार के परमिशन के अगर एक पत्ता भी हिलता है तो नीतीश कुमार ये बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। और उसके बाद जब धर्मेंद्र प्रधान भी आकर बिछ जाते हैं नीतीश कुमार के चरणों में, तब ये लगता है कि भाजपा ये कॉम्प्रोमाइज क्यों कर रही है। और राजनीतिक पंडितों की बात माने तो भाजपा सिर्फ इसीलिए कॉम्प्रोमाइज कर रही है क्योंकि उनको पता है कि अगर 25 से पहले सरकार गिरी, नीतीश कुमार तेजस्वी के साथ गए, तो 25 में भाजपा सरकार नहीं बना पाएगी और वैसे भी नीतीश जी का रिटायरमेंट का एज हो गया है तो तेजस्वी मुख्यमंत्री बन जाएंगे। बाकी इस पर हमने कोई अपडेट आएगा तो आपको हम बताएंगे। आज तेजस्वी यादव अपने विधायकों के साथ धरना पर बैठने वाले हैं, जैसे ही इस पर कोई खबर आएगी वो भी आपको हम बताएंगे। आप जनता जंक्शन देखते रहिए। मेरा नाम prashant rai है, बहुत बहुत धन्यवाद।